सर्दियाँ आते ही घरों में मक्के की चपाती बनना शुरू हो जाती है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और अच्छी लगती है और हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। तो आज मैं आपको परफेक्ट तरीके से मक्के की चपाती बनाना बताऊँगी, जिसको आसानी से आप बना सकते हैं और एकदम से गोल ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने मक्के का आटा ले लिया है और इस तरीके से आप देख सकते हैं तीन कप मैंने यहाँ पर मक्के का आटा लिया है। इसके अंदर हम नमक डाल देते हैं। नमक स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा आप अपने अनुसार रख सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कीजिए नमक पूरी तरीके से और इसके अंदर हमें मोयन वगैरह कुछ नहीं डालना है, इस बात का आप ध्यान रखिए। और चलिए अब इसको दो भागों में थोड़ा डिवाइड कर लेते हैं। जितना आटा हमको लगाना होता है उतना ही बांधे और थोड़ा सा आ, मतलब थोड़ा थोड़ा करके अगर आप इसको बांधेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो अच्छे से गूँथेगा भी और अच्छे से जो रोटियां हैं हमारी अच्छी बनेगी। तो इस बात का आप ध्यान रखिए, थोड़ा थोड़ा पानी लेते जाइए और एक सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार कर लीजिए। तो इसी तरीके से हमें अच्छे से मसलते हुए इसको एक थोड़ा थोड़ा पानी लेना है, पानी एक साथ ज़्यादा नहीं डालें, इस बात का ध्यान रखिए। तो अगर ये गीला हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आप थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए और हथेली का जो पीछे वाला भाग है उससे आप इस तरीके से मसलते रहिए। करीब करीब इसको दो मिनट तक अच्छे से मसलिए, जब तक कि आटा पूरी तरीके से एकदम से स्मूथ और सॉफ्ट नहीं हो जाता। नहीं तो हमारे जो हम जब चपाती बनाएंगे तो वो फटने लगेगा। तो इस बात का आप अच्छे से ध्यान रखिए, जितना आप इसको अच्छे से मसलेंगे उतना ही हमारी जो चपाती है काफ़ी अच्छे से बनेगी। तो आप देख सकते हैं आटा अच्छे से लग चुका है और इस तरीके से हमें जितनी साइज़ की हमें रोटी बनानी है उस हिसाब से हमको आटा ले लेना है। और इस तरीके से इसके जो किनारी है अच्छे से एकदम से राउंड कर लीजिए पहले तो। और जो बाकी का आटा बचा हुआ है उसे आप थोड़ा सा ढक के रखिए ताकि वो जल्दी सूखे नहीं, इस बात का आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो चलिए फटाफट से इसको ढककर साइड में रख देते हैं। और अभी आप यहाँ पर एक चकला या फिर एक चॉपिंग बोर्ड ले लीजिए। मैंने यहाँ पर चॉपिंग बोर्ड लिया है और साथ में उसके ऊपर हमें एक पॉलीथीन रखनी है, क्योंकि आज हम इसको पॉलीथीन से बनाएंगे। मेरी मम्मी जो है वो हाथों से बनाया करती है, लेकिन मुझे हाथों से इसको बनाना नहीं आता है, इसलिए मैं आपको आ, इस तरीके से आसान ट्रिक से मैं आपको बताऊंगी ता, ताकि जो चपाती है काफ़ी जल्दी बनेगी, अच्छी बनेगी और पतली भी बनेगी, ज़्यादा एकदम से मोटी मोटी भी नहीं बनेगी। तो हमें थोड़ा सा तेल लगा लेना है थैली पे और अच्छे से हाथों को भी हाथों से थोड़ा सा तेल से ग्रीस कर लेना है। और इस तरीके से हमें किनारी को एक साइड से दबाते जाना और एक तरफ हमें जहाँ पे हम प्रेस कर रहे हैं वहाँ पर हमें हाथ को रखते जाना है, ताकि हमारी जो चपाती है काफ़ी अच्छे से गोल बने और किनारी जो है एकदम से मोटी ना रहे, इस बात का ध्यान रखिए। अगर ये कहीं से फटती है, अगर आपको लग रहा है आटा थोड़ा टाइट हो चुका है तो हाथों को थोड़ा सा गीला कीजिए और इसको पूरी तरीके से दबाते हुए राउंड शेप कर लीजिए। आटा थोड़ा सा टाइट होगा तो ही हमारी चपाती फटेगी, नहीं तो अगर हमने अच्छे से गूंथा नहीं है तो भी ये हमारी जो चपाती है तो फटती है। तो इस तरीके से आप इसको सावधानी से उठा लीजिए। ये देखिए परफेक्ट तरीके से हमारी चपाती है बनकर तैयार हो चुकी है।
तो आप देख सकते हैं, देखिए हमारे जो तवा हमने यहाँ पर गर्म होने के लिए रख दिया है। मैंने यहाँ पर लोहे का तवा लिया है और इसके ऊपर थोड़ा सा हमें तेल लगा लेना है। और तेल हमें बार बार नहीं लगाना है, तेल हम जब भी इसको फ़र्स्ट बार बनाते हैं तभी इसको तेल लगाना होता है। बाकी जितनी भी चपातियाँ बनाएँगे उसमें हमें तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। तो इसी तरीके से हमें पॉलीथन पर भी फ़र्स्ट बार ही हमें इसको तेल लगाना होता है और अभी हम इसको इससे ही छोड़ देते हैं, बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं जब तक ये थोड़ा सा पक नहीं जाता नीचे की तरफ। और इसी तरीके से हमें दूसरी भी चपाती बनाकर तैयार कर लेनी है और हमें पतली ही बनानी है, एकदम से मोटी नहीं बनाए, नहीं तो ये ज़्यादा कच्ची रह सकती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बराबर साइज़ में हमें चारों तरफ से अच्छे से इसको बनाकर तैयार कर लेना है। अब आप इसको एक चम्मच की सहायता से अच्छे से चारों तरफ से इसकी किनारे जो है छोड़ते हुए इसको पलट लीजिए सावधानी से। और इस तरीके से आप देखिए, इस तरीके से आप इसको सावधानी से पलट लीजिए दोस्तों और इसको नीचे की तरफ फिर से पकने दीजिए। तो दोनों तरफ आप इसको अच्छे से पकने दीजिए जब तक कि ये पूरी तरीके से, और गैस को मीडियम रखना है, एकदम से हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, नहीं तो ये जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। मक्के की चपाती को थोड़ा सा टाइम लेता है पकने में और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर ये चपाती आपके अच्छे से नहीं पकेगी तो आपके पेट में दर्द भी हो सकता है, तो इस बात का भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये देखिए पूरी की पूरी हमें सारी की सारी चपातियों को अच्छे से सिकने देना है लो फ्लेम पर और मीडियम फ्लेम पर, और इसको निकाल दीजिए। अभी आप देख सकते हैं, देखिए परफेक्ट हमारी जो चपाती है बनकर तैयार हो चुकी है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी चपाती की भी बनाकर तैयार कर लेनी है। तो आप देख सकते हैं सारी की सारी मक्के की चपातियाँ हमारे बनकर तैयार हो चुकी है और काफ़ी पतली हैं, काफ़ी अच्छी और टेस्टी लगती है। तो मैं आज इसको कढ़ी के साथ सर्व करूँगी। आप इसको किसके साथ खाना पसंद करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वैसे तो आप इसको मिर्ची के साथ खा सकते हैं, खट्टी छाछ के साथ खा सकते हैं, दूध के साथ भी इसको खाया जा सकता है और ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और अच्छी लगती है। उम्मीद है दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। हम अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आप इसको एंजॉय कीजिए। काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस और टेस्टी रेसिपी है। जय श्री राम।